नहीं वसूला जा रहा है।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हो या रेलवेज हो, किसी भी कोशिश में हमने कभी भी कोई भी वर्कर से चार्ज करने की बात नहीं की है। हमने पिचासी परसेंट जो पूरी ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट बियर किया जाता है, वह पिचासी परसेंट जो है वो रेलवेज बियर करती हैं, पंद्रह परसेंट स्टेट को बियर करना है।
रेलवे राज्यों के अनुरोध पर विशेष श्रमिक ट्रेनें चला रही है, जिसके माध्यम से हजारों फंसे हुए प्रवासी लोगों को उनके घरों तक पहुंचाया जा रहा है। इस प्रकार से फंसे मजदूरों की वापसी को लेकर पहले ही गाइडलाइन जारी की जा चुकी है, जिसके तहत अगर जरूरी नहीं है तो लोग यात्रा ना करें और बहुत जरूरी हो तभी यात्रा करें। यात्रा करने के लिए लोगों को राज्य सरकार द्वारा नियुक्त किए गए नोडल अधिकारी से संपर्क करना पड़ेगा, जिसके आधार पर संबंधित राज्य सरकारें ही फैसला करेंगी कि किसी व्यक्ति को यात्रा करने की अनुमति देनी है या नहीं। मजदूरों की घर वापसी पर कांग्रेस पार्टी की ओर से बयान आया कि सरकार को मजदूरों से किराया नहीं वसूलना चाहिए। इस राजनीतिक बयानबाजी के बाद भाजपा भी कांग्रेस पर आक्रामक हो गई और कांग्रेस पर आरोप लगाया कि उनको इस प्रकार के संवेदनशील मुद्दे पर राजनीति से बचना चाहिए। इस बीच केंद्र सरकार के इस प्रयास की कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने सराहना की है और कहा है कि इस संकट की घड़ी में केंद्र ने ये संवेदनशील कदम उठाया है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, मध्य प्रदेश जैसे तमाम राज्यों ने पूरा खर्चा उठाने की बात कही है, तो वहीं कुछ राज्य हैं जिन्होंने अभी तक ये फैसला नहीं लिया है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि वो सभी मजदूरों को वापस बुलाने का सारा खर्च उठाएंगे। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी मजदूरों की घर वापसी पर पूरा खर्चा राज्य सरकार द्वारा वहन करने की बात कही है। केरल सरकार ने भी जो नियम तय किए उसके तहत किराया वसूलने की बात कही, जिसकी वजह से भी इस।